ठंड का मौसम शुरू होते ही नवंबर से जनवरी के इन तीन माह तक खापरखेड़ा थर्मल पावर प्लांट की काली राख शाम छह बजे से तड़के सुबह तक गांव में आती है। अब यह राख लोगों के घरों में आने से स्थानीय लोग परेशान हो चले हैं। यह काली राख ऐसी होती है जो एक परत बना देती है। राख से सभी ग्रामवासियों का स्वास्थ्य भी बिगड़ रहा है। अधिकतर लोगों में सांस की बीमारी तो कुछ लोगों को शरीर में खुजली होने की शिकायतें मिल रही है, तो किसी की आंखों में तकलीफ हो रही है।
खापरखेड़ा थर्मल पावर प्लांट से निकलने वाली राख अब गंभीर समस्या बनती जा रही है। पिछले दिनों एक स्वयंसेवी संस्था द्वारा किए गए सर्वे में भी यही पाया गया था कि राख की वजह से न केवल लोगों के स्वास्थ्य को खतरा निर्माण हो गया है, बल्कि पक्षियों के लिए घातक बन गई है। इससे उपजाऊ जमीन को भी नुकसान पहुंच रहा है। पिछले कई वर्षों से इस राख और राख से होने वाली समस्या को लेकर गांव के सभी सामाजिक कार्यकर्ताओं ने थर्मल पावर स्टेशन के अधिकारियों से लेकर जिलाधिकारी और जनप्रतिनिधियों को निवेदन देकर सूचना के बाद भी आज तक इस राख को रोकने का कोई उपाय नहीं हुआ है। राख की वजह से लोग बाहर जा रहे हैं। काली राख पूरे गांव में दो दिन पहले अचानक फैलने से यह बात आग की तरह गई। उसको देखते हुए थर्मल पार्टीशन के सभी अधिकारियों ने तत्काल मीटिंग रखकर जहां से राख उड़ रही है उस जगह मशीन जल्द से जल्द लगाने के लिए अधिकारी, कर्मचारी, ठेकेदार, कामगार को लगाया है। यह राख सिर्फ ठंड के मौसम में आती है। अचानक कोल फिटर खुलने से यह काली राख हवा में भी फैलती है। इसलिए काली राख को रोकने के लिए अनेक उपाय योजना करने की मांग पर्यावरण कमेटी के दिवाकर घेर, सरपंच पुरुषोत्तम चांदेकर, विनय महाजन, श्रीराम सातपुते, दिलीप बंसोड़, सुनील जालंधर, अमर जैन ने की। साथ ही सात दिनों के भीतर समस्या का समाधान नहीं निकाला गया तो तीव्र आंदोलन की चेतावनी दी है।